नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी का अभिनंदन है एनडीसी निशुल्क क्लासेस में। तो हमारी निशुल्क क्लासेस जो assistant professor, NET SET, school व्याख्याता, 2nd Grade सबके लिए इंपॉर्टेंट है, सदाबहार क्लासेस हैं। जब भी कोई अभ्यर्थी हिंदी साहित्य का निशुल्क कोर्स करना चाहेगा तब तब ये क्लासेस उनके काम आएगी और इससे बाहर कंपटीशन में कुछ नहीं आने वाला। तो उम्मीद करता हूं आप सब भी जो हैं वो नियमित क्लासेस ले रहे होंगे और अच्छे से क्लासेस का आनंद भी आ रहा होगा और याद भी हो रहा होगा। तो आज जहां तक पॉसिबल है छायावाद की आज अंतिम क्लास है और बहुत ही शानदार क्लास होने वाली है। तो आज हम पढ़ेंगे, कल हमने पढ़ा था व्यक्तिनिष्ठ काव्य धारा, जिसमें आपने किस प्रकार से हरिवंश राय बच्चन का सुंदर गीत सुना था और मुझे जहां तक लगता है वो गीत जो है सबसे सुंदर गीत में से एक है। तो उसी प्रकार आज हम थोड़ा सा मस्ती, यौवन, सुरा, सुंदरी इसमें नहीं डूबेंगे। आज हमारी धारा है राष्ट्रीय सांस्कृतिक धारा, और जब राष्ट्रीय सांस्कृतिक धारा की बात आती है तब सबसे पहले नाम आता है माखनलाल चतुर्वेदी, 1989 से 1968। क्या 1989 है या ये 1889 है? क्या 1989 1889? क्योंकि गलतियां मिसप्रिंट हो जाती है, आप जानते भी हैं। 1889 से 1968। उपनाम है एक भारतीय आत्मा। क्या उपनाम है इसका? एक भारतीय आत्मा। सबसे इंपॉर्टेंट बात है एक भारतीय अपना, भारतीय आत्मा, ठीक है। उसके बाद आप देखेंगे कि हिम किरीटनी रचना जो है 1943 में और हिम तरंगिणी, दो इनकी बहुत प्रसिद्ध रचनाएं हैं, हिम किरीटनी और हिम तरंगिणी। हिम किरीटनी पर इनको देव पुरस्कार मिला हुआ था। कौन सा पुरस्कार मिला? देव पुरस्कार। देखो मैं जो आपको ये यहां बता रहा हूं देव पुरस्कार, तो मैंने आ, क्लास नंबर तो 35 थी, 35 नंबर क्लास में आपको शेड्यूल बताया था टेस्ट सीरीज का, उसमें एक टेस्ट था जो विविध का था और उसमें मैंने बताया मैं आपको पुरस्कार पूछूंगा, पत्रिकाएं पूछूंगा, तो उनमें से ध्यान रखना इस प्रकार की रचनाओं के बारे में पूछूंगा मैं। देव पुरस्कार किस पे मिला, शेख सरिया पुरस्कार किस पे मिला, है ना, ये पूछूंगा मैं। तो हिम किरीटनी 1943 पर देव पुरस्कार मिला था और हिम तरंगिणी जो इंपॉर्टेंट रचना है इस पर 1955 में इनको क्या मिला था? साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था, जो कहा जाता है हिंदी साहित्य का प्रथम साहित्य अकादमी पुरस्कार इन्हीं को मिला था, हिम किरीटनी हिम तरंगिणी। माता और समर्पण युग चरण वेणु लो गूंजे धरा, ये इनकी बहुत प्रसिद्ध रचनाओं में से है। माता, समर्पण, युग चरण, वेणु लो गूंजे धरा, याद करनी पड़ेगी आपको, हर जगह ट्रिक नहीं होती है। पुष्प की अभिलाषा जो रचना है, पुष्प की अभिलाषा, ये रचना और एक इनकी और रचना है, आपको शायद याद होगा, आ, उस रचना का नाम क्या है? कोयल वाली है ना, कैदी और कोकिला, ठीक है, कैदी और कोकिला इन्हीं की है ना, कैदी और कोकिला।
या किसी और की है। तो पुष्प की अभिलाषा और कैदी और कोकिला, ये दो इनकी बहुत प्रसिद्ध रचनाएं हैं। और सबसे खास बात क्या है कि पुष्प की अभिलाषा में इन्होंने अपना जीवन दर्शन जो है वो व्यक्त किया। मतलब एक तरह से इनके, इनकी खुद की व्यक्तिगत राय स्पष्ट हुई है कि किस प्रकार से जो है इनका राष्ट्र के प्रति जो समर्पण क्या है, भाव क्या है, तो खुद का जीवन दर्शन व्यक्त कर दिया उस कविता में। और बहुत ही सुंदर पंक्तियां हैं कि चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूंथा जाऊं, चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूंथा जाऊं, चाह नहीं प्रेमी माला में बिंद प्यारी को ललचाऊं, चाह नहीं सम्राटों के शव पर हे हरि मैं डाला जाऊं, चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़ूं भाग्य पर इठलाऊं, मुझे तोड़ लेना ए वनमाली उस पथ पर देना तुम फेंक, जिस पथ पर, उस पथ पर देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ पर जाए वीर अनेक। ये पंक्तियां बहुत ही समर्पित पंक्तियां हैं, आप जानते हैं, और बहुत ही शानदार पंक्तियों में से एक है। चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूंथा जाऊं, बहुत बढ़िया पंक्तियां हैं। तो इसमें इनका जीवन दर्शन है। जबकि कैदी और कोकिला जो रचना है क्लास नाइन्थ में लगती थी अपने, शायद अभी भी लगती है, तो ये भी आपने अगर पढ़ रखी हो तो कितनी सुंदर कविता है कि क्या गाती हो, क्या गाती हो, क्यों रह रह जाती हो, कोकिल बोलो तो संदेशा किसका लाती हो, कोकिल बोलो तो। तो ये इसकी स्टार्टिंग पंक्तियां हैं। फिर बीच में एक जगह आपने पढ़ा होगा कितनी मतलब जो तुकबंदी कि काली तू रजनी भी काली, शासन की करनी भी काली, काली लहर कल्पना काली, मेरी काल कोठरी काली, काली लहर कल्पना काली, मेरी काल कोठरी काली, टोपी काली कमली काली, मेरी लोह श्रृंखला काली, पहरे की, पहरे की हुंकृति भी काली, तिस पर एक गाली, तिस पर एक गाली रे व्याली, है ना। फिर आगे कवि कहते हैं कि, आ, आगे कहते हैं कि तुझे मिली हरियाली डाली, मुझे मिली कोठरी काली, मुझे नसीब कोठरी काली, तेरा नभ भर का संसार, मेरा दस फुट का संसार, तेरा नभ भर में संचार और मेरा दस फुट का संसार। तो ये भी कविता जो है कैदी और कोकिला, ये भी बहुत सुंदर कविता है। काली तू रजनी भी काली, मेरी काल कोठरी काली, शासन की करनी भी काली, मेरी लोह श्रृंखला काली, टोपी काली कमली काली, है ना। तो बहुत शानदार पंक्तियां हैं, आप जानते हैं। पुष्प की अभिलाषा में इनका जीवन दर्शन है। इसके अलावा एक ये सखी वे मुझसे कहकर जाते, तो ये बुद्ध से प्रभावित रचना है, सखी वे मुझसे कहकर जाते। और साहित्य देवता भी इनकी इंपॉर्टेंट रचना है। मरण ज्वार भी इंपॉर्टेंट है भाई, मैं आपको यही कहूंगा। बिजुली काजल आंज रही है, कोई खास नहीं है।
माता भी इंपॉर्टेंट है, समर्पण भी इंपॉर्टेंट है, ये दो तो याद रहेगी। अब इन दो को क्या तो याद रखोगे? जैसे अगर आपसे पूछे कि श्रृंगार निर्णय और काव्य निर्णय किसकी रचना है तो भिखारी दास की है। याद करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमने सेट बिठा लिया कि 25 पैसे का आदमी था लेकिन निर्णय बड़े बड़े करता था, काव्य निर्णय, श्रृंगार निर्णय, तो यूं करके हमने याद कर लिया। तो हिम किरीटनी हिम तरंगिणी, जैसे हम प्रिय विलास और वैदेही वनवास पूछे तो हरियोध की बताएंगे। तो कुछ कवियों की ऐसी रचनाएं होती है जो उनके लिए क्या है कि रूढ़ हो जाती है। जैसे मधुशाला, मधुबाला, मधुकरस हरिवंश राय बच्चन के लिए रूढ़ है, उर्वशी, रेणुका, हुंकार रामधारी सिंह दिनकर के लिए रूढ़ है, साकेत जो है वो मैथिली शरण गुप्त के लिए रूढ़ है, ठीक है, आंसू झरना लहर कामायनी जयशंकर प्रसाद के लिए रूढ़ है, निर्जा निहार रश्मि ये सांध्य गीत ये अपने महादेव वर्मा के लिए रूढ़ है। तो कुछ रचनाएं रूढ़ हो जाती है, तो वैसे ये रूढ़ हो चुकी है माखनलाल चतुर्वेदी के लिए। याद तो आपको ये करनी है, माता, समर्पण, युग चरण, इसके अलावा वेणु लो गूंजे नहीं सॉरी हाँ वेणु लो गूंजे धरा, पुष्प की अभिलाषा, कैदी और कोकिला कविताएं, सखी भी मुझसे कहकर जाते, साहित्य देवता इंपॉर्टेंट है, मरण ज्वार ये भी इंपॉर्टेंट रचना है। अब आप आगे देखेंगे, राष्ट्रीय चेतना के प्रतिनिधि कवि कहे जाते हैं। बिल्कुल राष्ट्रीय चेतना प्रतिनिधि कवि है, प्रवर्तक कवि नहीं है। प्रतिनिधि, रीति सिद्ध काव्य का प्रतिनिधि कवि कौन है? बिहारी है। समझ गए बात आप? तो याद रखें ये प्रतिनिधि कवि है क्योंकि ये इस काव्य धारा के इंपॉर्टेंट कवियों में से एक कहे जाते हैं। इन्होंने तीन पत्रिकाएं हैं इनकी, प्रभा, कर्मवीर और प्रताप। इनका संपादन भी इन्होंने किया था, प्रभा, कर्मवीर, प्रताप। तो याद रखना <clears throat> जब भी विविध वाला टेस्ट होगा तो उसमें आपको पत्रिकाएं भी पूछी जाएगी। <clears throat> तो इस टाइप से पूछ लिया कि निम्न में से किस पत्र को राष्ट्रीय जागरण का अग्रदूत कहा जाता है, तो राष्ट्रीय जागरण का अग्रदूत कहा जाता है किसको? कर्मवीर पत्र को। कर्मवीर पत्र जो है वो किसका है? तो वो है माखनलाल चतुर्वेदी का। हिम तरंगिणी रचना के लिए अभी हमने बात कर ही ली, 1955 ईस्वी में इस पर क्या मिला हुआ इनको? साहित्य तरंगिणी सॉरी साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ हुआ है और ये पहला साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला हुआ है, ये हम पढ़ चुके हैं। इनका संपूर्ण साहित्य जो है माखनलाल चतुर्वेदी रचनावली के 10 खंडों में संकलित है। माखनलाल चतुर्वेदी की जो रचनावली है वो 10 खंडों में संकलित है। पहले जब पेपर होते थे ना 2012-14 के, तब रचनावलियों के भी प्रश्न आते थे कि इसकी रचनावली कितने खंडों में। हम जब याद करते थे ना तो ऐसे सारणी बना बना के करते थे कि इसकी रचनावली इतने खंडों में, इसकी रचनावली इतने खंडों में, 7 में किसकी है, 8 में किसकी है, 10 में किसकी है, 16 में किसकी है, इस तरह से 15 में किसकी है। ठीक है। अब इसके अलावा माखनलाल चतुर्वेदी में कुछ नहीं है, जो चीजें हैं आपके नोट्स में ऐड है, बाकी मैंने बता दी। रामधारी सिंह दिनकर 1908 से 1974, ये इनका समय माना जाता है, 1908 से 1974। रचनाएं काफी लिखी हुई है, लेकिन आप थोड़ा सा सेट करके याद रखें।
रेणु का हुंकार रही थी, रसवंती द्वंद्व गीत गा रही थी। रेणुका जब हुंकार रही थी, रसवंती द्वंद्व गीत गा रही थी, साम देनी धूप और धुआं, शाम के समय धूप और धुआं, साम देनी। इतिहास के आंसू देखकर नील कुसुम, नीले कुसुम मुस्कुरा रहे थे। इतिहास के आंसू देखकर नीले कुसुम मुस्कुरा रहे थे। कुरुक्षेत्र में रश्मि रथी यशोधरा और परशुराम से हारे। कुरुक्षेत्र में रश्मि रथी और यशोधरा परशुराम से हारे थे। कुरुक्षेत्र में रश्मि रथी और यशोधरा परशुराम से हारे थे। संस्कृति के चार अध्याय। पहले तो इन रचनाओं को दिमाग में सेट करना जरूरी होता है, क्योंकि जरूरी है। रामधारी सिंह दिनकर, आप जान सकते हैं कि ये इनको यूं कह सकते हैं कि राष्ट्र कवि किनको कहा जाता है? मैथिली शरण गुप्त को। ये अपने आप को स्वयं को कहते हैं कि भाई मैं राष्ट्र कवि नहीं हूं, राष्ट्र कवि नहीं हूं, बल्कि मैं तो डिप्टी राष्ट्र कवि हूं। यानी ये मैथिली शरण गुप्त के आगे अपने आप को क्या मानते हैं? डिप्टी मानते हैं कि महज डिप्टी राष्ट्र कवि हूं मैं तो, राष्ट्र कवि तो मैथिली शरण गुप्त ही हैं। कौन मानते हैं ये? इन्हें इन्हें समय सूर्य क्या कहा जाता है? समय सूर्य, या इनको अधैर्य का कवि भी कहा जाता है। मतलब धैर्य इनमें बिल्कुल भी नहीं था, अधैर्य का कवि, या इनको आवेश का कवि, यानी इनकी कविताओं में क्या देखने को मिलता है? मतलब अधैर्य देखने को मिलता है और कहीं ना कहीं आवेश भी देखने को मिलता है। तथा राष्ट्रीय जागरण, राष्ट्रीय जागरण और भारतीय राष्ट्रीय जागरण और भारतीय संस्कृति, राष्ट्रीय जागरण और भारतीय संस्कृति का कवि, बस सिंपल सी सिंपल लिखना है, का कवि भी कहा जाता है। ठीक है ना, राष्ट्रीय जागरण और भारतीय संस्कृति का कवि भी कहा जाता है। अब बात आती है रश्मि रथी, तो रश्मि रथी जो है वो कहीं ना कहीं कर्ण को लेकर लिखी गई है या नहीं है? रश्मि रथी जो कविता है वो कर्ण को लेकर लिखी गई है। वहीं पर जो कुरुक्षेत्र है वो महाभारत के, आप जानते हैं महाभारत ये महाकाव्य है, प्रबंध काव्य मतलब प्रबंध काव्य महाकाव्य है, और कुरुक्षेत्र में ये जो रचना है कुरुक्षेत्र, ये महाभारत के शांति पर्व पर आधारित है। महाभारत के किस पर्व पर आधारित है? शांति पर्व पर आधारित है। आपने सुना होगा दिनकर जो हैं, रामधारी सिंह दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर बहुत ही मोटिवेशनल कवि कहे जाते हैं, बहुत ही मोटिवेशनल कवि कहे जाते हैं। कहते हैं कि जो भी बड़ी तैयारी करते हैं, और मेरे हिसाब से आप जो तैयारी कर रहे हो वो छोटी तैयारी नहीं है, क्योंकि आप वो तैयारी कर रहे हो जिसमें सेलेक्ट होने के बाद आप देश के भविष्य का निर्माण करते हो। अध्यापक से बड़ा कुछ भी नहीं है मेरी नज़र में। मेरी नज़र में अध्यापक से बड़ा ना तो डॉक्टर है, ना इंजीनियर है, ना एक्स वाई जेड कोई नहीं है, क्योंकि सभी अध्यापक के पलना में से होकर गुजरते हैं। तो इसलिए यूं मान लीजिए अध्यापक सबसे बड़ा है, शिक्षक, इसीलिए गुरुर ब्रह्मा गुरुर विष्णु गुरुर देवो महेश्वर है। तो सबसे मोटिवेशनल कवि है, इनकी कविताओं में ओज है। आपने वो कविता तो पढ़, पढ़ रखी होगी जहां पर दो, दो न्याय अगर तो आधा हो, यदि उसमें भी बाधा हो, है ना, तो दे दो केवल पांच ग्राम रखो। तो वो सारी चीजें तो आपने सुनी होगी, लेकिन इसके अलावा भी इनकी दो बहुत मोटिवेशनल कविता है जिसकी आपने दो पंक्तियां सुनी होगी। वो पंक्तियां भी बहुत सुंदर पंक्तियां हैं, आ, सुनना चाहेंगे मेरे हिसाब से आप, जब आ, थोड़ा सा आपकी रुचि भी बढ़ जाए। तो इनकी जो आपने सुन रखी वो थक कर बैठ गए क्या भाई मंजिल दूर नहीं, वो इस प्रकार से कविता है कि दिशा दीप्त हो उठी प्राप्त कर पुण्य प्रकाश तुम्हारा, दिशा दीप्त हो उठी प्राप्त कर पुण्य प्रकाश तुम्हारा, लिखा जा चुका अनल अक्षरों में इतिहास तुम्हारा, <clears throat> लिखा जा चुका अनल अक्षरों में इतिहास तुम्हारा, जिस मिट्टी ने लहू पिया वह फूल खिलाएगी ही, जिस मिट्टी ने लहू पिया वह फूल खिलाएगी ही, अंबर पर अंबर पर बन घन छाएगा ही उच्छ्वास तुम्हारा, और अधिक ले जांच देवता इससे क्रूर नहीं है, और अधिक ले जांच देवता इतना क्रूर नहीं है, थक कर बैठ गए क्या भाई मंजिल दूर नहीं है, मंजिल दूर नहीं। कितनी अच्छी पंक्तियां हैं कि बार बार जो आपका मन करता है अरे क्लास तैयारी नहीं हो रही, तो ये सोच के देखो कि आप क्लास मतलब एलकेजी से पढ़ना स्टार्ट हुए थे, है ना, और कहां तक आ चुके हो। अब आपका लक्ष्य यहां पर है और आप बस ये इतने से रास्ते के लिए घबरा रहे हो। थक कर बैठ गए क्या भाई मंजिल दूर नहीं है, मंजिल दूर नहीं है। इनकी एक कविता और भी है दोस्तों, जिस कविता में भी मोटिवेशनल है वो उसमें रामधारी सिंह दिनकर क्या बताते हैं, उसमें रामधारी सिंह दिनकर कहते हैं कि जो एक तो उस कविता के माध्यम से ये बताना चाहते हैं कि क्षमा करने का अधिकार उसे ही है जिसमें बदला लेने की क्षमता हो। जैसे मान लो अगर the great खली का नाम आपने सुना होगा, the great खली और मेरी लड़ाई हो जाए, है ना, और मैं खली को कहूं जा तुझे माफ कर दिया, तो आपके ये बात हजम नहीं होगी। बोला गुरुजी थे खली ने माफ कर दियो, खली पानी निकाल दे, है ना, तो ऐसा दिमाग में आपको आ जाएगा। हाँ, खली मुझसे बदला लेने में समर्थ है, अगर वो एक मार दे तो मेरा हैप्पी बर्थडे तुरंत हो जाएगा। तो अगर वो मुझे माफ करे तो ये माफी है, क्षमा है। क्यों? क्योंकि उसमें बदला लेने की क्षमता है। तो मैंने इस उदाहरण को इस तरह समझाया। तो उसमें यह बता कि वो कविता भी इसी प्रकार से है कि जब भगवान राम जो हैं वो समुद्र से अनुनय विनय करते हैं कि भाई देख तू मान जा और मुझे रास्ता दे दे, लेकिन वो देता नहीं है। तब भगवान कहते हैं देख तू रास्ता ढंग से दे तो दे दे, वरना लेना मुझे आता है। तो उस पर जो रामधारी सिंह दिनकर ने बड़ा शानदार लिखा है कि तीन दिवस तक लग <clears throat> कि तीन दिवस तक पंथ मांगते रघुपति सिंधु किनारे, तीन दिवस तक पंथ मांगते रघुपति सिंधु किनारे, बैठे पढ़ते रहे छंद अनुनय के प्यारे प्यारे, अनुनय के प्यारे प्यारे। उत्तर में जब एक नाद भी उठा नहीं सागर से, उत्तर में जब एक नाद भी उठा नहीं सागर से, उठी अधीर ददक पौरुष की आग राम के शर से, आग राम के सर से। सच पूछो तो सर में ही बसती है दीप्ति विनय की, संधि वचन संपूज्य उसी का जिसमें शक्ति विजय की, जिसमें शक्ति विजय की, जिसमें शक्ति विजय की। मतलब आपको अगर कुछ प्राप्त करना है तो शक्तिशाली बनना होगा। शक्तिशाली का मतलब यह नहीं है कि दूसरों पर अत्याचार करने वाला। भगवान राम, भगवान श्री राम जो है वो शक्तिशाली हैं, लेकिन जो शक्तिशाली होता है वो पहले अनुनय विनय करता है, वो चाहता है कि नहीं किसी पर बल प्रयोग ना किया जाए, और जब छोटी छोटी बातों बल प्रयोग करता है उस पर उसमें शक्ति नहीं होती, वो शक्तिशाली नहीं कहलाता है। तो बहुत अच्छी अच्छी कविताएं हैं हमारे हिंदी साहित्य में। हिंदी साहित्य तो खजाना है, ज्ञान का खजाना है, बस जरूरत है उसमें डूबने की, है ना। अनबूढ़े बूढ़े सिरे बूढ़े तिरे जय बूढ़े सब वही बात है, जो डूब गए वो तिर गए, जो तिर गए वो डूब गए, तो वही चीज है। तो आप देख सकते हैं परशुराम की प्रतीक्षा, ये भी बहुत अच्छी रचना है और इनकी है। यशोधरा भी इनका एक खंड काव्य है, रामदास श्री दिनकर का आपने पढ़ा होगा। रश्मि रथी है, कुरुक्षेत्र तो आपके सिलेबस में लगती है शायद, हाँ लगती है, अभी भी लगती है, ठीक है। और रश्मि रथी कर्ण से संबंधित है और कुरुक्षेत्र महाभारत के शांति पर्व से संबंधित है। इतिहास के आंसू नील कुसुम जो है, इतिहास के आंसू नील कुसुम जो है वो बहा रही थी। और हारे को हरिनाम, संस्कृति के चार अध्याय, ये इंपॉर्टेंट है, क्यों है आपको पता लग गया होगा। देखते हैं हिंदी साहित्य में ये अनल कवि के नाम से भी प्रसिद्ध हैं, अधैर्य का कवि भी इनको कहा जाता है, ठीक है। और इनकी एक रचना है उर्वशी, इस पर इनको उन्नीस सौ बहत्तर में भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, जबकि अभी हमने बात की थी संस्कृति के चार अध्याय, इस पर इनको उन्नीस सौ उनसठ में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। कुरुक्षेत्र जो रचना है, उस कुरुक्षेत्र रचना में महा ये महाकाव्य द्वितीय विश्व युद्ध की विभीषिका से प्रेरित होकर लिखा गया है और महाभारत के शांति पर्व पर आधारित है। यह काव्य महाभारत के भीष्म युधिष्ठिर संवाद पर आधारित है। शांति पर्व कह दो, भीष्म युधिष्ठिर संवाद कह दो, एक ही बात है। और इनको द्वितीय राष्ट्र कवि कहा जाता है। और स्वयं ने स्वयं ने इन्होंने स्वयं को इन्होंने स्वयं को क्या कहा है? डिप्टी राष्ट्र कवि। क्या क्या कहा है?
डिप्टी राष्ट्रकवि कहा है, डिप्टी राष्ट्रकवि कहकर संबोधित किया है। ठीक है, अब जो हम पढ़ेंगे वो फटाफट कवि पढ़ने वाले हैं, रिवीजन वाले हैं। थोड़ा सा एक दो बीच में इंपॉर्टेंट आएगा वो बता दूंगा। जैसे बालकृष्ण शर्मा नवीन है, तो इसमें इनकी दो प्रसिद्ध रचनाएं हैं, हम विस्पाई जन्म के और क्वासी। हम विस्पाई जन्म के, क्वासी, ठीक है। रश्मि रेखा, अपलक उर्मिला, ये दोनों इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं क्लियर बताऊं आपको, ये तीनों इंपॉर्टेंट है, रश्मि रेखा, क्वासी और हम विस्पाई जन्म के, जिसमें ये वीआईपी रचना कही जा सकती है, हम विस्पाई जन्म के, है ना। अरे रामधारी सिंह दिनकर के बारे में एक चीज और बतानी थी मुझे। रामधारी सिंह दिनकर की आपने एक कविता पढ़ी होगी, जिस कविता जो शायद आपने कविता का नाम है जनतंत्र का जन्म, आपको याद नहीं आई होगी कविता, है ना, आपको ये याद नहीं आई होगी। जनतंत्र का जन्म इनकी एक कविता है। क्या है इनकी एक, एक कविता है। अब आपको ऐसे याद नहीं आएगी, मैं आपको याद दिलाता हूं कैसे ये कविता। आपने एक पंक्ति सुनी होगी, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। ये इसी कविता की पंक्तियां हैं। जनतंत्र का जन्म जो है इसी कविता की पंक्तियां हैं, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। उर्वशी क्या है अगर आपसे पूछ लिया जाए तो उर्वशी गीति नाट्य है। उर्वशी क्या है? गीति नाट्य है। कुरुक्षेत्र शांति पर्व या भीष्म युधिष्ठिर संवाद या फिर द्वितीय विश्व युद्ध की विभीषिका से प्रेरित है। डिप्टी राष्ट्रकवि इनको कहा जाता है। रश्मि रथी जो है वो कर्ण से संबंधित जो रचना मानी जाती है, ठीक है। इसके अलावा इसमें ऐसा कुछ नहीं है जो आपको याद करना पड़े। अब आते हैं तो रश्मि रेखा क्वासी हम विषपाई जन्म के, ये ठीक है। इन्होंने अपनी रचनाओं में स्वयं को विषपाई एवं अनिकेतन कहकर पुकारा है। तो अब आप याद रख सकते हो, हम विषपाई, ये जो विष भरा हुआ है, बालकृष्ण शर्मा नवीन, जो नए नए कवि आने लगे वो क्या थे? विष से भरे हुए थे। इसीलिए बालकृष्ण शर्मा नवीन विषपाई एवं अनिकेतन कहकर पुकारा स्वयं को। बच्चन सिंह के अनुसार अपने समकालीन कवियों में इनका व्यक्तित्व सबसे जुझारू और संघर्ष में होता है। तो ये बात बच्चन सिंह कहते हैं कि सबसे जुझारू थे, सांप जुझारू होता है, जब उसको लगता है कि अब कोई मारेगा तो वो जुझारू हो जाता है, और जो संघर्ष, फिर संघर्ष करता है जान बचाने के लिए, और इसीलिए ये विषपाई हैं, अनिकेतन है। इन्होंने कानपुर से एक प्रकाशित होती थी पत्रिका जिसका नाम था प्रभा। आप पता ही है प्रभा कर्मवीर अभी हम पढ़ के आए हैं, ठीक है। तो उसमें पत्रिका का संपादन भी किया था। तो प्रभा पत्रिका का संपादन बालकृष्ण शर्मा नवीन ने भी किया था, कोई विषय तो याद रखना, रश्मि रेखा क्वासी और हम विषपाई जन्म के, बालकृष्ण शर्मा नवीन की पंक्तियां हैं, रश्मि रेखा, क्वासी और हम विषपाई जन्म के।
सुभद्रा कुमारी चौहान के बारे में तो आप जानते ही हैं, इनकी दो प्रसिद्ध रचनाएं हैं, मुकुल और त्रिधारा। लेकिन इनको प्रसिद्धि किस रचना से मिली थी? वो मिली थी झांसी की रानी। किस रचना से मिली थी? झांसी की रानी से मिली थी। क्लियर बात है, ठीक है। जन्म इनका आप जान प्रयाग में हुआ था उन्नीस सौ, कहीं कहीं 1905 भी लिखा हुआ मिलेगा आपको, प्रयाग है ना, तो <clears throat> 1905 भी मिलेगा, चार पांच ही है शायद, ये थोड़ा देखना भाई, मेरे दिमाग से स्लिप हो रहा है, वैसे स्लिप होना नहीं चाहिए, फिर भी होने को तो देखो सब, सब कुछ हो सकता है, ठीक है। आप कमेंट करके बताएं क्या होगा, चार है या पांच है। मुकुल और त्रिधारा। तो अब मैं यहां पे फिर आपको एक बहुत बढ़िया चीज बताता हूं, कल भी बताई थी मैंने। मुकुल जो रचना है इस पर इनको शेख सरिया पुरस्कार मिला था। क्या मिला था? शेख सरिया पुरस्कार। कल महादेवी वर्मा की जिस किस रचना पे शेख सरिया पुरस्कार बताया था, तो याद रखना मैं पूछूंगा शेख सरिया पुरस्कार किस रचना पर मिले मिला था, देव पुरस्कार किस रचना पर मिला था, उन्नीस सौ उनसठ में किसको साहित्य अकादमी मिला था, तो उन्नीस सौ अड़सठ में किसको मिला था, या उन्नीस सौ पचपन में किसको मिला था, सब पूछूंगा, ठीक है। मुकुल और त्रिधारा, इस पर इनको शेख सरिया पुरस्कार मिला था। झांसी की रानी इनकी सर्वाधिक प्रसिद्ध कविता मानी जाती है, ये भी आप याद रखना। जलियांवाला बाग में बसंत, ये भी इनकी प्रसिद्ध रचनाओं में से एक है। इनकी और भी कविताएं हैं, झंडे की इज्जत में और स्वदेश के प्रति, ये दोनों भी इनकी रचनाएं हैं। और इनकी कविताओं में वात्सल्य सुख की कामना दृष्टिगोचर होती है। ऐसा लगता है जैसे इनके जीवन में कहीं ना कहीं वा-, आ, मतलब एक इनकी कविता है शायद, मेरे, मेरा बचपन नहीं, मेरा बचपन ही क्या इनकी कविता है जिसमें वो बच्ची के माध्यम से क्लास में लगती थी, मैं भूल गया। गणपति चंद्र गुप्त ने इनको राष्ट्रीयता एवं मानवता के उदार कोमल स्वरों को झंकृत करने वाली कवयित्री कहा गया है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट बता रहा हूं आपको, याद रखना है। गणपति चंद्रगुप्त ने इनको राष्ट्रीयता एवं मानवता के उदार एवं कोमल स्वरों को झंकृत कर देने वाली कवयित्री, अ, जो है कहा है। इन्होंने नौ वर्ष की आयु में नीम कविता लिखी थी। कौन सी लिखी थी? नौ वर्ष की आयु में नीम कविता लिखी थी, जो काफी प्रसिद्ध भी हुई थी। तो आपको यह भी याद रखना पड़ेगा। इसके अलावा जैसे आपको बता दूं, आ, प्रथम रचना, हम्म, इनकी कविताएं जो थी ना, प्रारंभिक कविताएं, वो मर्यादा पत्रिका में छपती थी। कोई विशेष बात तो नहीं है। नौ वर्ष की आयु में उन्होंने नीम कविता लिखी। गणपति चंद्र गुप्त ने इनको राष्ट्रीयता एवं मानवता के उदार कोमल स्वरों को झंकृत करने वाली कवयित्री कहकर पुकारा है। इसके अलावा इसमें इनके कोई विशेष बात नहीं। शेक्सपियर पुरस्कार मैंने आपको बता ही दिया, इसके अलावा कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है। सिया राम शरण गुप्त आप जानते ही हैं इनके बारे में विशेष कि ये मैथिली शरण गुप्त के जो हैं वो छोटे भाई थे, आप अनुज थे। और उन्नीस सौ दस में इंदु पत्रिका जो प्रकाशित हुई थी उसमें इनकी एक कविता छपी थी। ये मौर्य विजय जो है ना, ये इंदु पत्रिका में छपी थी।
1915 इंदु पत्रिका में 1915, पंद्रह में नहीं, 1913, 1914, ये कब छपी थी? 14 में छपी थी, 13 में लिखी थी ना, हाँ 1914 में छपी थी, ठीक है। और सियाराम शरण गुप्त की ये प्रसिद्ध है, लेकिन मैं आपको और भी सारी याद करवा सकता हूं। कैसे आप देखेंगे, मौर्य, आवाज आ रही है ना, हाँ ठीक है। ये इंदु पत्रिका में छपी थी और 1914 में, ठीक है। देखो, मौर्य विजय करने के लिए एक अनाथ को भेजा गया। अनाथ अपना दुर्वादल लेकर गया। दुर्वादल जो सेना का सबसे कठोर, मतलब आ, सबसे भयंकर दल, दुर्वादल लेकर गया। लेकिन वो दुर्वादल पहले से ही विषाद में चल रहा था, दुखी था बेचारा। अब जो विषाद में जब दुखी होता है आदमी तो वो आर्द्र होता है, गीला होता है। कैसा होता है? वो आंसू झरते रहते हैं तो गीला होता है, आर्द्र। तो उसने जाके खुद का ही आत्मोत्सर्ग कर दिया, खुद का ही क्या कर दिया, आत्म उत्सर्ग कर दिया। और ये मरणमयी, मरने के समाचार, मृणमयी समाचार जब बापुल को, बापू को भेजा, जब ये मृणमयी समाचार यानी मरने के समाचार बापू को भेजे, तो बापू ने नकुल से कहा कि जोर से बोलो जय हिंद, जोर से बोलो <laughs> जय हिंद। तो अब आप इस तरह से रचनाएं जो है, मैंने कहा ना, हास्य व्यंग्य से आराम से याद करो, विद्वान बनने का प्रयास मत करो, क्योंकि पहला उद्देश्य सिलेक्शन होता है और इस तरीके से याद किए जा सकते हैं। मैं तो ये मानता हूं। मौर्य विजय के लिए कौन गया? बोला गुरुजी एक अनाथ गया था। अनाथ किसको लेकर गया? बोला दुर्वा दल, एक बहुत ही खतरनाक दल था। अब ठीक है, वास्तव में इसका अर्थ है नहीं है, लेकिन खतरनाक दल था। क्या नाम था? कि दुर्वा दल था। तो दुर्वा दल तो पहले से ही विषाद में था, दुखी था, और विषाद में आदमी जब होता है तो गीला रहता है, यानी आंसू आते रहते हैं, आर्द्र था। और उसने जाके क्या कर दिया? आत्मोत्सर्ग कर दिया, खुद का ही आत्म उत्सर्ग कर दिया। ये मरने के समाचार, मृणमयी समाचार जब मिले किसको? बापू को। तो बापू, बापू ने नकुल से कहा कि जोर से बोलो जय हिंद। क्या बोलो? जय हिंद। ये तो साहब ये रचना याद हो गई। तो मौर्य विजय, अनाथ, आत्मोत्सर्ग एवं नकुल तो इनके प्रबंध काव्य माने जाते हैं, बाकी शेष जो है वो लघु कविताएं संग्रह। तो अब सियाराम शरण गुप्त में मुझे नहीं लगता कि आपका कभी कोई गलत होगा। और ये एक मौर्य विजय जो है वो 1914 की पत्रिका में छपी थी, मैंने आपको ये बता दिया है ना। <clears throat> जैसे एक इसमें और बता देता हूं, ये कहाँ गया, इनका प्रथम काव्य संग्रह है ना, इसमें लिखा हुआ नहीं है, आप लिखना थोड़ा। इनका प्रथम काव्य संग्रह जो है वो है कुमकुम। क्या है? हाँ, कुमकुम है। इनका प्रथम काव्य संग्रह कुमकुम है, ठीक है। हाँ, ये हो गया। हाँ, इसके बाद देखिए आप सियाराम शरण गुप्त को पढ़ सकते हैं कि ये शैली से तो इनकी शैली तो छायावादी थी, मगर विचारधारा कैसी थी? गांधी। यानी निम्न में से कौन से छायावादी कवि शैली से छायावादी लेकिन विचारों से गांधीवादी थे? तो ये साहब हमारे सियाराम शरण गुप्त हैं। इनकी जो रचना है अनाथ, अब बात करते हैं अनाथ। तो अनाथ में क्या है? अनाथ में पुलिस की क्रूरता बताई गई है कि पुलिस किस प्रकार से कई बार निर्दयी बन जाती है, तो पुलिस की क्रूरता पर बताया गया है।
आत्मोत्सर्ग जो रचना है ये अमर शहीद गणेश शंकर विद्यार्थी के बलिदान की गाथा का चित्रण है। आत्मोत्सर्ग में क्या है? अमर शहीद के बलिदान की गाथा है, अमर शहीद गणेश शंकर विद्यार्थी के बलिदान की गाथा है। इनकी एक रचना है उन्मुक्त। क्या रचना का नाम है? उन्मुक्त। रचना में दो नगर हैं, एक तो है कुसुमद्वीप जो कि क्या है? शांति प्रिय है, और एक है लोहद्वीप जो क्या है? आ, युद्ध प्रिय है। क्या है? युद्ध प्रिय है। तो मतलब एक ऐसी रचना है उन्मुक्त जिसमें एक दो नगरों का खेल आ, की लड़ाई है। एक नगर चाहता है शांति से, लेकिन एक चाहता है साम्राज्य का विस्तार करना। तो उन्मुक्त रचना में कुसुमद्वीप एक शांति प्रिय नगर, परंतु लोहद्वीप के लोग उसे युद्ध करने के लिए मजबूर करते हैं। कई बार शांत लोगों को जब मजबूर किया जाता है तो विध्वंस होता ही होता है। तो ये बहुत अच्छी रचना है इनकी। अनाथ का बता दिया, आत्मोत्सर्ग का बता दिया, उन्मुक्त रचना का भी बता दिया। चलो अब एक बार बताओ देखें फटाफट। अभी हमने सियाराम शरण गुप्त की रचना याद की थी, मौर्य विजय 1913 में लिखी गई है, 14 में वो हिंदू पत्रिका में छपी थी। मौर्य विजय के लिए अनाथ को भेजा था, अनाथ दुर्वादल लेकर गया, विषाद में था, इसीलिए आ, आ, क्या कर दिया, आर्द्र, इसीलिए आर्द्र पहले से गीला था। उसके बाद में उसने आत्मोत्सर्ग कर दिया। आत्मोत्सर्ग करने के बाद में क्या हुआ बताओ देखें, जल्दी से बताओ, कमेंट करो। आत्मोत्सर्ग कर दिया, ये बात, ये मरने के समाचार मृणमयी जब बापू को मिले तो नकुल को कहा जय हिंद, और उन्मुक्त भी इनकी एक रचना है। केदारनाथ मिश्र प्रभात जो है इसके कलेजे का टुकड़े केकई हैं। केदारनाथ मिश्र के जो प्रभात नाम से जाने जाते हैं, प्रभात नाम से लिखते थे केदारनाथ मिश्र प्रभात, इनका कलेजे का टुकड़ा जो है माता केकई है, केकई है ये कलेजे के टुकड़े। बहुत बढ़िया है। केदारनाथ केकई कलेजे के टुकड़े, क क क, केदारनाथ कलेजे के टुकड़े केकई, केदारनाथ के कलेजे के टुकड़े केकई, अनुप्रास अलंकार है। केदारनाथ के कलेजे के टुकड़े केकई। देवकी नंदन विभव आपने सुना होगा, ये इंपॉर्टेंट आ गया यहां पर। कैसे आ गया? इनकी एक रचना है कुसुमांजलि। कौन सा काल चला? छायावाद। कुसुमांजलि रचना जो है कहते हैं जेल की दीवारों के बीच लिखी गई थी, जब इन्हें भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में भाग लेने के कारण गिरफ्तार किया। तो जेल की दीवारों के बीच लिखी गई रचना कौन सी है? कुसुमांजलि। इंपॉर्टेंट रचना, और भी रचनाएं लिखी गई है, लेकिन कहते हैं कुछ बड़े काव्य हैं पूरे, कुछ बयालीस के आंदोलन के दौरान लिखे गए थे, कुछ कभी लिखे गए थे। तो जब देश का स्वतंत्रता आंदोलन चल रहा था उस समय जेल की दीवारों के बीच लिखी गई रचना है जो है कुसुमांजलि। और गणपति चंद्रगुप्त के अनुसार यह हिंदी साहित्य जगत की एकमात्र रचना है जो राष्ट्रीय आंदोलन के समय जेल की दीवारों के बीच लिखी गई। देखो जेल की दीवारों के बीच तो अभी हमने कैदी और कोकिला पढ़ा, कहीं ना कहीं वो भी तो आपको लगती है। इसके अलावा आपने देखा होगा एक वो भगवती चरण वर्मा की जो रचना है ना, घर में है पांच भाई घर की याद कविता है, वो भी तो वो जेल की दीवारों के बीच ही लिखा हुआ बताते हैं। तो आप इसको समझे, राष्ट्रीय आंदोलन के समय राष्ट्रीय आंदोलन के समय जेल की दीवारों के बीच लिखी गई एकमात्र रचना मानी जाती है कुसुमांजलि, जो कि 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान लिखी गई थी और ये देवकी नंदन विभव की रचना है। गणपति चंद्रगुप्त इसे राष्ट्रीय आंदोलन के समय जेल की दीवारों के बीच लिखी गई एकमात्र रचना मानते हैं। तो ये राष्ट्रीय चेतना के कवि थे। अब कुछ समष्टि चेतना प्रधान काव्य भी हैं, तो उसमें दो चार कवि हैं, कोई खास नहीं है। जानकी वल्लभ शास्त्री की एक रचना है रूप अरूप, रूप अरूप जानकी वल्लभ शास्त्री की। विद्यापति कोकिल है दोस्तों, ऐसा नहीं है कि ये इंपॉर्टेंट नहीं, देखो पढ़ लेना चाहिए भाई, मैं भी तो इस क्लास को जल्दी खत्म कर सकता था, लेकिन बता दूं कल को क्या होता है कि जब चार ऑप्शन आते हैं ना, चार ऑप्शन आते हैं, ठीक है, आपको उसका उत्तर नहीं आता, लेकिन अगर आपको यह पता है कि इसमें एक रचना रूप अरूप है, मान लो एक रचना रूप अरूप है, एक अपन ने यहां से ले लिया अग्निगान, क्या ले लिया अग्निगान, एक मान लो ले लिया मुकुल, ठीक है, और एक रचना अपन ने जैसे ले ली, यूं मान लीजिए केकई, केकई, ठीक है, केकई, ये रचना। अब अपने से प्रश्न पूछा गया कि केदारनाथ मिश्र प्रभात की रचना कौन सी है, और अपने को याद नहीं आई, अपने को याद नहीं आई कि भाई कौन सी है, लेकिन अपने को यह याद आ गई कि ये तो है जानकी वल्लभ की, ये है जो हरिकृष्ण प्रेमी की, और ये है सुभद्रा कुमारी की। तो फिर अपने बहुत इजी हो जाता है कि हाँ फिर ये होगी। मुझे नहीं पता है कि ये केकई केदारनाथ की है या नहीं, लेकिन मुझे ये पता है कि ये तीन नहीं है। बस इस तरीके से भी उत्तर निकाला जा सकता है। तो आपको ये, ये रचना ऐसा नहीं कि क्लास बीच में छोड़कर चले जाएं, आपको देखनी चाहिए पूरी। जानकी वल्लभ शास्त्री रूप अरूप है, विद्यापति कोकिल कितना सरल है, विद्यापति कोकिल, कोकिल, विद्यापति कोकिल। अंका, अंकुरिता की मां सुहागिन थी, इसीलिए आरती, अंकुरिता की मां सुहागिन की आरती उतार रही थी, अंकुरिता की मां सुहागिन की आरती उतार रही थी, बस दो जगह की लगा दो, ट्रिक बन जाएगी। अंकुरिता की मां सुहागिन की आरती उतार रही थी। शिव कुमार मिश्र, शिव कुमार मिश्र द्वारा रचित नया हिंदी काव्य, शिव कुमार मिश्र द्वारा रचित नया हिंदी काव्य ग्रंथ के अनुसार ये आधुनिक गीतकारों के अंतर्गत प्रथम श्रेणी में आते हैं। यानी विद्यापति कोकिल को आधुनिक गीतकारों में सर्वश्रेष्ठ गीतकार माना जाता है, सर्वश्रेष्ठ गीतकार माना जाता है, आधुनिक गीतकारों में सर्वश्रेष्ठ गीतकार हैं विद्यापति कोकिल। तो कैसे कह सकते हैं कि विद्यापति कोकिल इंपॉर्टेंट नहीं है? हम तो इस तरह से कह सकते हैं कि आज तक कभी प्रश्न नहीं आया विद्यापति कोकिल का, तो आज के बाद भी नहीं आएगा, ऐसा कुछ नहीं है, आजकल आने लग गए हैं प्रश्न। हरिकृष्ण प्रेमी अग्निगान वंदना के बोल आंखों में अनंत के पथ पर, कोई खास रचना नहीं है, लेकिन रिवीजन करते समय थोड़ा बहुत पढ़ लेना चाहिए। अग्निगान, हरिकृष्ण प्रेमी, जैसे कृष्ण जो हैं, हरिकृष्ण अग्नि का गान किया करते थे, वंदना के बोल आंखों में अनंत के पथ पर, कोई खास नहीं। भावों के अनुसार इनकी शैली कहीं ओजपूर्ण है, कहीं माधुर्यपूर्ण हो जाती है, कोई खास नहीं है, मैं जानता हूं, लेकिन पढ़ लेना जरूरी है। उपेंद्रनाथ अश्क तो इंपॉर्टेंट है ही, ठीक है, और इनकी रचना है प्रातः दीप, सुबह के समय की बात है। उपेंद्रनाथ अश्क, आंसू मत बहाओ अश्क। सुबह सुबह उर्मी बरगद की बेटी, उर्मी बरगद की बेटी, अजगर और चांदनी दीप जलेगा। ये चार पांच रचनाएं अब याद कैसे कर सकते हो? प्रातः दीप जलाने के लिए उर्मी बरगद की बेटी के पास गई, वहां उसने अजगर और चांदनी को देखा और दीप ज, और देखा और कहा कि यहां दीप जलेगा। प्रातः दीप जलाने के लिए उर्मी बरगद की बेटी के पास गई, वहां अजगर और चांदनी को देखा और बोला कि यहां दीप जलेगा। बस सेट हो गई रचना, है ना। और दीप जला, जलने के बाद तुरंत उसने क्या ले ली? विदा ले ली। तो सबसे सर्वप्रथम कविता जो इनकी है वो 1917 में लिखी गई थी, विदा कविता 1917। उपेंद्रनाथ अश्क प्रातः दीप जलाने के लिए उर्मी बरगद की बेटी के बेटी के पास गई और वहां उसने अजगर और चांदनी को देखा और बोला कि यहां दीप चलेगा, और फिर ले ली विदा। तो विदा इनकी सर्वप्रथम कविता है, दीप जलेगा, उर्मिया और बरगद की बेटी, अजगर और चांदनी, प्रातःदीप उपेंद्रनाथ अश्क की रचनाएं हैं। डॉक्टर राम कुमार वर्मा 1905 से 1990 इनका जीवन काल है। इनकी भी कुछ रचनाएं हैं, रूप राशि, निशित चित्रलेखा, ये इंपॉर्टेंट है दोनों ही। अंजलि चंद्रकिरण एकलव्य कोई खास नहीं है। और ये इतिहास ग्रंथ हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास के कारण अधिक, मतलब कुल मिला के रामकुमार वर्मा आलोचनात्मक इतिहास लिखने के कारण ज्यादा प्रसिद्ध हुए हैं और इनको हिंदी में एकांकी का जनक कहा जाता है। इसके अलावा इनकी कोई विशेष, अगर रामकुमार वर्मा की कोई रचना पूछेगा तो वो एकांकी में से पूछेगा, लेकिन निश्चित और चित्रलेखा भी इनकी इंपॉर्टेंट रचना है, तो इसको भी आप लोगों को याद करना पड़ेगा। और उसके बाद है राम दर्श मिश्र। राम के दर्शन कर अगर करोगे तो राम दर्श मिश्र, बेरंग बैनाम चिट्ठियां, बेरंग बेनाम, राम के दर्शन करने के बाद सारी चिट्ठियां बेरंग और बेनाम हो जाती है। पक गई है धूप, राम के दर्शन करने के बाद धूप भी पक जाती है। दिन एक नदी बन गया, राम के दर्शन के बाद दिन भी एक नदी की तरह लंबा हो जाता है।
राम के दर्शन के बाद कंधे पर आकर सूरज बैठ जाता है, राम के दर्शन के बाद मैं मेरे प्रिय गीत गाता हूं, और राम के दर्शन के बाद बाजार को निकले हैं लोग। तो देखिए, राम के दर्शन के बाद बाजार को निकले हैं लोग, दिन एक नदी बन गया, कंधे पर सूरज है, बेरंग बेनाम चिट्ठियां और पक गई है धूप। इसीलिए तो कंधे पर आकर बैठ गया है सूरज, पक गई है धूप, इसीलिए कंधे पर आकर बैठ गया सूरज, मेरे प्रिय गीत बाजार को निकले हुए लोग, दिन एक नदी बन गया, बेरंग बेनाम चिट्ठियां। ये है रामदरस मिश्र की रचनाएं। और शैलेश जैदी कहता है अब किसे वनवास दोगे, छायावाद ही खत्म हो गया, अब किसे वनवास दोगे, छायावाद ही खत्म हो गया। अब कौन कह देता है कि शैलेश जैदी इंपॉर्टेंट नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब किसे वनवास दोगे, शैलेश जैदी कहते हैं अब किसे वनवास दोगे। तो ये रचना भी जो है वो शैलेश जैदी की हैं। और टेस्ट सीरीज की सूचना आपको हर वीडियो में लगभग मैं देता रहता हूं, आप ध्यान रखें। सबकी अलग-अलग टेस्ट सीरीज भी लॉन्च हो चुकी है। क्लासेस सारी यूट्यूब पर होगी, नोट्स और टेस्ट जो कि जिनकी संख्या 50 से ज्यादा रहेगी वो आपको यहीं मिलेगी। सर अभी तक एक भी टेस्ट नहीं आया, आ जाएंगे। शेड्यूल आपको क्लास नंबर 35 में बता दिया है और एक अलग से वीडियो जो है वो संडे से पहले पहले आ जाएगा। सारी सूचना डेट सहित आपको मिल जाएगी। लेकिन जिन्होंने अब तक नहीं खरीदा है वो इसे खरीदें, हिंदी संपूर्ण कोर्स, इसमें 2nd Grade, school व्याख्याता और नेट सेट सब कुछ साथ में आ जाएगा, ताकि आपको साल भर तक फालतू पैसे खर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और एक बात और कहना चाहता हूं दोस्तों आपसे कि जो चीज़ आपको निःशुल्क मिल रही है, क्लासेज और टेस्ट सीरीज जो नाम मात्र चार्ज में मिल रही है, साथ में आपको नोट्स प्रिंटेड निकालने के लिए मिल रहे हैं, इसके अलावा भी और नोट्स भी अभी तक आपको मिलेंगे, तो फालतू पैसे जो हैं न लगाएं और पढ़ें, क्योंकि इन निःशुल्क क्लासेज में आपको आनंद जो है वो पेड क्लासेज से भी ज़्यादा मिल रहा होगा। इसीलिए मैंने कोई पेड क्लासेज स्टार्ट नहीं की। और इसके लिए आप हिंदी पॉइंट एप्लीकेशन डाउनलोड करें प्ले स्टोर से, और इस तरह का लोगो आएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आपने देखा भी होगा, और शानदार क्लास का आनंद तो आप ले रहे होंगे। अब हम अगली क्लास में, अ, प्रवेश करेंगे प्रगतिवाद में, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद, टेक केयर, शुभ रात्रि। और क्लास का आज भी आपको आनंद आया होगा, शानदार पंक्तियां आपने सुनी होगी, है ना, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद।